रीवा नगर विजयदशमी उत्सव समिति द्वारा इस वर्ष भी आकर्षक रावण, मेघनाथ और कुंभकर्ण के पुतले तैयार कराए जा रहे हैं। बताया गया है कि इक्यावन फीट ऊंचा आकर्षक रावण का पुतला तथा पचास फीट कुंभकर्ण और पैंतालीस फीट मेघनाथ के पुतले तैयार किए जा रहे हैं। इन्हें पाली बिरसिंहपुर के कलाकार तैयार करने में जुटे हुए हैं। इस दौरान पुतला तैयार करने वाले कलाकारों ने बताया कि वे पिछले कई सालों से दशहरा के समय में पुतलों का निर्माण करते आ रहे हैं। रीवा में पिछले वर्ष भी उनके द्वारा ही पुतले तैयार किए गए थे। इस वर्ष रावण के पुतले की ऊंचाई थोड़ी अधिक है। बताया कि अभी तक साठ फीसदी काम हो गया है। दशहरे को दोपहर तक रावण, कुंभकर्ण और मेघनाथ के पुतले बनकर तैयार हो जाएंगे। पुतलों में आकर्षक आतिशबाजी की व्यवस्था की गई है। सभी तैयारियां समय पर पूरी कर ली जाएंगी। इस वर्ष दर्शकों को आतिशबाजी एवं लाइटिंग का अद्भुत नजारा देखने को मिल सकेगा। एन सी सी ग्राउंड में बारह अक्टूबर को परंपरागत तरीके से दशहरा उत्सव मनाया जाएगा। इस दौरान आकर्षक लाइटिंग, भव्य आतिशबाजी के साथ रावण, मेघनाथ और कुंभकर्ण का पुतला दहन किया जाएगा। साथ ही सांस्कृतिक कार्यक्रम की भी आकर्षक प्रस्तुति होगी।
भैया बताइए, आपने रावण मेघनाथ और जो यहाँ पर बनाए हैं, कुंभकर्ण तो बनाए हैं, तो क्या विशेषता है इस बार?
भाई विशेषता ये है कि पूरा रावण जो है मेघनाथ कुंभकर्ण पूरा वाटर प्रूफ है और इसमें यह है कि थोड़ा डिजाइन ही चेंज हो गई है और इक्यावन फुट का रावण है, चालीस पैंतालीस पचास फुट मेघनाथ कुंभकर्ण है अपना, और इसमें आतिशबाजी डाली जाएगी अभी।
कितना समय लगा आपको इसको बनाने में, क्या क्या इसमें इस बार नया था?
ये पंद्रह दिन लग गए हमको, पंद्रह दिन हो गया है, पंद्रह दिन से काम चल रहा है।
हाँ, आज इनको मतलब खड़ा कर दिया जाएगा।
जी आज विचार लगा हुआ है, फिनिशिंग चल रही है, आज खड़ा हो जाएगा मालिक विचार तो।
आतिशबाजी के लिए क्या करेंगे इसमें?
आज आतिशबाजी के लिए थोड़ा सा बम लगेगा, अनार लगेगा इसके अंदर, चेहरे में वो लगेगा, चेहरे में अनार लगेगा, गुहार मार, आंख में लगेगा, अनार लगेंगे, आंख में रोशनी लगेगी, लाइटिंग होगी उसमें,
तीर वाला जैसे सिस्टम रहेगा तो वहीं से कि वहाँ नीचे जाके तीर तीर से हो जाएगा।
वो तीर लगेगी। नहीं नहीं तीर से ही लगेगा, राम रावण मेघनाथ कुंभकर्ण तीनों तीर से ही लगेगा।
कि कब से ये काम आप लोग कर रहे हैं, कब से
ये पुश्तैनी काम हम लोगों का।
कहाँ से आते हैं?
कितनी पीढ़ी से चले,
हम लोग आते हैं उमरिया जिले से आते हैं, बिरसिंहपुर पाली से आते हैं।
कितने लोग आए हुए हैं?
हम लोग आठ लोग आए थे काम से।
हर बार ऐसे इतने लोग आते हैं?
जी हर बार ही आते हैं।
क्या नाम आपका?
मेरा नाम जीशान है।
फैमिली वाले हैं या फिर आपके साथी हो?
नहीं ये साथी है, फैमिली वाला कोई नहीं, मैं अकेला हूँ।
कितनी पीढ़ी से करते आ रहे हैं?
ये चौथी पीढ़ी, तीसरी पीढ़ी मेरी।
मौसम को देखते हुए वाटर प्रूफ किया गया।
जी जी मौसम देख के वाटर प्रूफ बनाया गया है, सिर्फ चेहरा छोड़ के पूरा शरीर जो है पूरा वाटर प्रूफ का है।
ये तैयारी हो रही है, इसमें क्या क्या है?
जी, इसमें पाली से, पाली बिरसिंहपुर से रावण बनाने वाले आते हैं, जीशान अली। वो हर साल रावण बनाते हैं। इक्यावन फुट का रावण का पुतला और पैंतालीस पैंतालीस फुट के मेघनाथ और कुंभकरण के पुतले बनते हैं। शोभा यात्रा और भगवान राम की गद्दी जो है वो किले से निकलती है शाम को छः बजे। शोभा यात्रा यहाँ आके उसके बाद भगवान राम रावण वध करते हैं रात को।
क्या सांस्कृतिक कार्यक्रम भी होने वाले हैं?
सांस्कृतिक कार्यक्रम, एक कलाकार भजन गायक जो है वो मुंबई से है और एक भोपाल से हैं, एक जबलपुर से है। भजन संध्या होती है।
दो हज़ार अठारह दो हज़ार इक्कीस में मौसम खराब था, पानी गिरा। इस बार भी मौसम है, उसके लिए क्या प्रयास?
देखिए, जो हम लोग सांस्कृतिक कार्यक्रम का जो अपना वो लगता है उसका स्टेज में उसको वाटरप्रूफ कर देते हैं।
इस बार सुना है कि रावण भी वाटर प्रूफ हो रहा है,
रावण में भी थोड़ा सा पन्नी वगैरह ला कुछ कुछ सेफ्टी की गई है, पर अब बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है तो वो तो ईश्वर के हाथ में है।
पन्नी चढ़ रही है।
देखिए,
अठारह इक्कीस में हो चुका है ऐसा,
अट्ठारह में तो अट्ठारह में तो नहीं हुआ था,
तेरह में हुआ, तेरह में हुआ।
इक्कीस में अभी हुआ था।
इक्कीस में तो बीस और इक्कीस में कोरोना था, तो अपन ने प्रतीकात्मक रूप से किले में रावण दहन किया था, तो उस बार भी बारिश तो नहीं थी। वो पिछले दो हज़ार तेरह में एक बार बहुत बारिश थी, उसमें हुआ था।
अ, आतिशबाजी भी वगैरह होगी क्या?
आतिशबाजी होगी जी,
दस बारह सौ
ये
जी आतिशबाजी भी होगी।
रजिस्ट्रेशन रखी हैं इकट्ठे
कहाँ के आए हैं ये सर?
आतिशबाजी वही पाली बिरसिंहपुर वाले ही कर, करवाते हैं।
तीन चार सौ साठ रखेंगे उसमें परमिट
और ये इसके बाद और क्या क्या कार्यक्रम, झांकियों के लिए क्या व्यवस्था की गई है? जो
पाँच सौ दे दें।
झांकियों के लिए उनका पहले अपन क्या है, प्रथम द्वितीय तृतीय पुरस्कार इस तरह के रखते थे, पर इधर दो सालों से अपन ने ऐसा किया है कि भाई विशेष पुरस्कार और प्रोत्साहन पुरस्कार देते हैं।
आइए।
उसके लिए हम पांच लोगों की एक टीम गठित कर देते हैं, वो अपनी रिपोर्ट देते हैं, वो उस हिसाब से उनको
कितने लोग की बैठने की व्यवस्था की गई है यहाँ पे?
लगभग पाँच से छः हज़ार लोगों के बैठने की व्यवस्था की गई है। जो चेयर्स लगी हैं पाँच से छः हज़ार रहेंगी।